नमस्ते, आज हम आजादी का पच्चेतरवा साल मना रहे हैं। इन पच्चेतर सालों में हमने काफी जीत आसिल की। तो चलो इन पलों को याद करते हैं। सन अठासो सतासी, आनन्दनी बाई जोषी जो पहली मैला बनी जुन्होंने फिजीक्स में जीता सेखी। वो ट्रेंड ही वेस्टन बढ़िसन गिली और साथ की। वो पहली मैला हैं जुन्होंने युएसे में ट्राण ही। कहते हैं ना, आज की जनरेशन में नारी और नर में कोई अंतर नहीं रहा। इसका एक एक एग्जामपल, रौशनी शर्मा, शी इस दे फर्स वोमेन तो राइड मोटर बाई फ्रम कन्या कुमारी टू कश्मीर। कुप सुथी में हम इंडिया में इसकी बाद एक कुछ हटकी है। जी हां, रिटा पवल जो सन 1966 में फर्स मॉडल बनी, वो एक कौलिफाइड डॉक्टर थी जन हमें एशन वोमेन एंड मिस फॉल का टाइटल जीता था। इसको वजाने के लिए दुश्मन को भगाने के लिए ये किरनवेदी कभी पीछे नहीं हटी। जी हां, किरनवेदी, फर्स्ट वुमेन ऑफिसर ऑफ इंडिया। अरे भाई, आप इससे कैसे फूल गए। अमारी फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर अफ इंडिया, श्रीमती इंद्रा घांधी जी। देश को प्राउट पील कराने के लिए हम मेज भी कभी किछे नहीं आते हैं। जी हा, सचिन ननुलकर, फर्स इनन बेस्ट मन जिरोने डबल सेंचुरी मारी बंडे इंडनेशनल मैश्टर। Not only this, Novan Gumbu, he was the first man to climb Mount Everest twice in his lifetime. कुछ दिन पहले, हायान्या के शेर ने दुनिया के सामने अपने वतन की श्यान को पूचा कर दिया। हमारे देश के नीरचोपडा, जो पहले पुरुष बने जिन होने ओलम्पिक्स के एथलिटिक शेत्र में गोल मिडल हासिल किया। हमारा बारत देश हर शेत्र में आगे बढ़ा और उचाया हासिल की। वो दिन दूर नहीं जब दुनिया बारत के सामने चुकेगी। और हर भारतियक को गर्व होगा भारतियक होने का। जैहन वन्दे मात्रव।